नमस्ते दोस्तों, आज हम एनसीईआरटी की नौवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तक क्षितिज के काव्य खंड से प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत के जीवन परिचय और उनकी एक कविता ग्राम श्री को पढ़ते हैं। सर्वप्रथम सुमित्रा नंदन पंत के जीवन परिचय को देखते हैं। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उत्तरांचल के अल्मोड़ा ज़िले के कौसानी गाँव में सन 1900 में हुआ। उनकी शिक्षा बनारस और इलाहाबाद में हुई। आज़ादी के आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के आह्वान पर उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया। छायावादी कविता के प्रमुख स्तंभ रहे। सुमित्रा नंदन पंत का काव्य क्षितिज 1916 से 1977 तक फैला है। सन 1977 में उनका देहावसान हो गया। वे अपनी जीवन दृष्टि के विभिन्न चरणों में छायावाद, प्रगतिवाद एवं अरविंद दर्शन से प्रभावित हुए। वीणा, ग्रंथि, गुंजन, ग्राम्या, पल्लव, युगांत, स्वर्ण किरण, स्वर्णधूलि, कला और बूढ़ा चाँद, लोकायतन, चिदम्बरा आदि उनकी प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं। उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार एवं सोवियत लैंड पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पंत की कविता में प्रकृति और मनुष्य के अंतरंग संबंधों की पहचान है। उन्होंने आधुनिक हिंदी कविता को एक नवीन अभिव्यंजना पद्धति एवं काव्य भाषा से समृद्ध किया। भावों की अभिव्यक्ति के लिए सटीक शब्दों के चयन के कारण उन्हें शब्द शिल्पी कवि कहा जाता है। ग्राम श्री कविता में पंत ने गाँव की प्राकृतिक सुषमा और समृद्धि का मनोहारी वर्णन किया है। खेतों में दूर तक फैली लहलाती फ़सलें, फल फूलों से लदी पेड़ों की डालियाँ और गंगा की सुंदर रेती कवि को रोमांचित करती है। उसी रोमांच की अभिव्यक्ति है यह कविता ग्राम श्री। फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक। श्यामल भूज तल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल। रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूँ में बाली। अरहर सनई की सोने की किंकिणियाँ है शोभाशाली। उड़ती भीनी तलाक्त गंध, फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झाँक रही नीलम की कली तीशी नीली।
रंग रंग के फूलों में रिलमिल हंस रही खलियाँ मटर खड़ी, हंस रही सखियाँ मटर खड़ी। मखमली पेटियों सी लटकी छीमियाँ छिपाए बीज लड़ी। फिरती है रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूले फिरते हैं फूल स्वयं उड़ उड़ व्रतों के व्रतों पर। अब रजत स्वर स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्र तरु की डाली, झर रहे ढाक पीपल के दल, हो उठी कोकिला मतवाली। महके कटहल मुकुलित जामुन, जंगल में झरभेरी झूली। फूले आड़ू नींबू दाड़िम, आलू गोभी बैंगन मूली। पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियाँ पड़ी, पक गए सुनहले मधुर बेर, अंवली से तरु की डाल जड़ी। लह लह पालक मह मह धनिया, लौकी और सेम फली फैली, मखमली टमाटर हुए लाल। मिर्चों की बड़ी हरी थैली, बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती, सुंदर लगती सरपत छाई। तट पर तरबूजों की खेती, अंगुली की कंघी से बगुले कलगी संवारते हैं कोई। तिरते जल में सुरखाब पुलिन पर मगरोठी रहती सोई। हंसमुख हरियाली हिम आतप, सुख से अलसाए से सोए, भीगी अंधियाली में निशी की, तारक स्वप्नों में से खोए। मरकत डिब्बों डिब्बे सा खुला ग्राम, जिस पर नीलभ नभ आच्छादन, निरुपम हिमांत में स्निग्ध शांत, निज शोभा से हरता जनमन। कवि sumitra nandan pant की में आए कठिन शब्दों के अर्थ। सनई, एक पौधा जिसकी छाल के रेशे से रस्सी बनाई जाती है, उसे सनई कहते हैं। किंकणी, किंकणी होती है करधनी। वृत्त डंठल, मुकुलित अधखिला, अंवली छोटा आंवला, सरपत घास पात तिनके। सुरखाब चक्रवाक पक्षी को कहते हैं सुरखाब। हिम आतप सर्दी की धूप, मरकत पन्ना नामक रत्न, हरना आकर्षित करना। धन्यवाद।